आइए जानते हैं एयर कंडीशनर को 24 डिग्री पर करो सेट, 6 प्रतिशत बचेगी बिजली। गर्मियों का मौसम आते ही लोग काफ़ी परेशान हो जाते हैं, क्योंकि चिलचिलाती धूप के कारण लोगों को पसीना आता है और वो कुछ भी ठीक से नहीं कर पाते हैं।
आए दिन तापमान 40 के पार ही नजर आता है और मौजूदा समय में भी हालात कुछ ऐसे ही हैं। गर्मी जोरों पर है और लोग इससे बचने के लिए तरीके खोज रहे हैं। इस तेज गर्मी से बचने के लिए लोग अपने घरों में एसी लगवाते हैं ताकि उन्हें जलती चुभती गर्मी में राहत मिल सके। जैसे ही घर आओ तो एसी को चालू करो और थोड़ी देर में कमरा ठंडा हो जाता है। हालांकि एसी चलाने पर बिजली का बिल ज़्यादा ज़रूर आता है। वहीं देखने को मिलता है कि लोग एसी चालू करते ही उसका तापमान 16 या 18 डिग्री कर देते हैं, जबकि 24 डिग्री पर एसी चलाने के अपने कई फायदे और ये ज़रूरी भी है। तो चलिए इस बारे में जानने की कोशिश करते हैं। आप अगली स्लाइड्स में इस बारे में जान सकते हैं। दरअसल ऊर्जा मंत्रालय की तरफ से एसी का डिफ़ॉल्ट टेम्परेचर 24 डिग्री रखने का सुझाव दिया गया था। इसके पीछे उन्होंने वजह दी थी कि ऐसा करने से ऊर्जा की खपत में तो बचत होगी, साथ ही साल भर में एक घर का बिजली का बिल चार हजार रुपए तक कम आएगा। यह है इसके फायदे। बिजली की बचत, अगर आप एसी को 24 डिग्री पर चलाते हैं तो इससे आपका बिजली का बिल कम आता है। वहीं अगर आप एसी को 18 या 16 डिग्री पर चलाते हैं तो इससे आपका बिजली का बिल काफ़ी ज़्यादा आता है। इसलिए 24 डिग्री टेम्परेचर पर ही एसी को चलाना फ़ायदेमंद होता है। कंप्रेसर पर कम असर होगा। अगर एसी को आप 18 डिग्री पर चलाएंगे तो इससे कमरे के 40 डिग्री के तापमान को कम करने के लिए लगातार कंप्रेसर को चलना पड़ेगा, जबकि अगर आप इसे 24 डिग्री पर चलाते हैं तो जैसे ही कमरे का तापमान 24 डिग्री पहुंचेगा, एसी का कंप्रेसर चलना बंद हो जाएगा और फिर इसका बस फैन चलेगा। वहीं जब तापमान बढ़ेगा तो कंप्रेसर फिर से चलने लगेगा। इससे कंप्रेसर पर कम असर पड़ता है। लंबी लाइफ, ऐसे में जब कंप्रेसर का कम इस्तेमाल होगा तो जाहिर है कि इससे कंप्रेसर की लाइफ अच्छी होगी। वारंटी के बाद अगर कंप्रेसर ख़राब हो जाए तो अच्छा खासा खर्चा करना पड़ता है। इसलिए एसी को 24 डिग्री तापमान पर चलाकर आप कंप्रेसर को भी सुरक्षित रख सकते हैं और इसकी लाइफ लंबी हो सकती है। गोंदिया से BCN news के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।